Friends welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज मैं एक वीडियो के साथ फिर आई हूँ और ये वीडियो भी एक होम रेमेडी वीडियो है और ये वीडियो का टॉपिक हमारी स्किन से फेस पे ग्लो कैसे लाए, चमक कैसे लाएँ। तो आज मैं जो फेस पैक आप लोग के लिए लाई हूँ, वो फेस पैक से आपके फेस पे मोतियों जैसी चमक आएगी और जिसकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है या ऑयली है, वो भी इस फेस पैक को लगा सकते हैं। बस एक दो टिप्स हैं, उसको आप देख लीजिएगा, मैं अभी बताऊँगी कि ऑयली स्किन वाले कैसे लगाएँगे और ड्राई स्किन वाले से कैसे लगाएँगे। और ये जो फेस पैक है, ये मसूर की दाल से मैं बनाऊँगी और इस फेस पैक में आपको स्क्रब और फेस पैक दोनों मिल जाएगा। मतलब एक फेस पैक से आप स्क्रब भी कर सकते हो और फेस पैक भी लगा सकते हो। इसे आपकी जितनी ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स है वो निकल जाएगी, जो गंदगी आपके फेस पे होगी वो निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स मैं और गोरा होना ही बहुत बड़ी बात नहीं है। गोरा होने के साथ साथ पहले ये होना चाहिए कि आपके फेस पे कोई दाग धब्बे ना हो, कोई पिंपल्स ना हो और आपकी स्किन बिल्कुल क्लीन हो, उसको गोरापन ज़्यादा अच्छा होगा कि आपके फेस पे दाग धब्बे हो, वो गोरापन अच्छा होगा। जो आपके फेस पे प्रॉब्लम है उसको खत्म करो, उसके बाद आप खुद ही गोरे दिखोगे, खुद ही आपका फेस ग्लो और शाइन करेगा। तो चलिए मैं फेस पैक और इसको मैंने स्टोर करके रख लिया है। ये रिक्वेस्टेड वीडियो ही है क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दीदी प्लीज़ आप मुझे बताओ कि फेस को गोरा कैसे करेंगे, फेयर कैसे करेंगे और दाग धब्बे कैसे जाएँगे, पिंपल्स कैसे जाएँगे। तो सोचा क्यों ना ऐसा वीडियो बनाया जाए जिससे सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाए। तो मैंने ये वीडियो बनाया है। तो चलिए फेस पैक को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, बहुत चीजें जरूरत नहीं है यहाँ पे, बस थोड़ी सी चीजों की और थोड़ी सी टाइम की जरूरत है। टाइम तो आप दे ही सकते हो। तो चलो फिर हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने यहाँ मसूर की दाल ली जिसको अच्छी तरह से मैंने साफ़ कर लिया। ये 50 ग्राम होगी और यहाँ पे 20 से 25 बादाम हो हैं और इन दोनों को मैंने साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद इन्हें अब क्या करना है, एक अच्छा सा हमें पाउडर तैयार करना है। इसको मिक्सर में मैं पीसूँगी और अच्छी तरह से इसको पीस लेना है। ये देखिए मैंने पीस लिया है। अगर फ्रेंड्स आपके पास मिक्सर नहीं है या आप मिक्सर में नहीं पीसना चाहते तो आप रात में मसूर की दाल और बादाम को भिगो दीजिएगा। सुबह आप सिलबट्टे पे इसे पीस लीजिएगा, मगर उसे आप स्टोर करके नहीं रख सकते हो। और जब आपको स्टोर करके रखना हो तो आप मिक्सर में ही पीसिएगा। और ये देखिए ये पिस गया है। और अगर आपको लग रहा हो मसूर की दाल अच्छी तरह से नहीं पिसा है तो आप इसमें दो तीन चम्मच बेसन मिक्स कर दीजिएगा और अच्छा फेस पैक ये बन जाएगा। यहाँ पे मैंने ये देखिए स्टोर करके रख लिया है। ये लगभग एक महीना चलेगा और आपको डेली यूज नहीं करना है, इसे हफ्ते में दो या तीन दिन यूज करना है। डेली यूज करना चाहते भी हो तो ज़्यादा ज़्यादा पाँच बार करिएगा, वो फेस पैक की तरह यूज करिएगा। तो आइए मैं अब अब आपको बताती हूँ अब क्या करना। मैंने यहाँ पे एक छोटा सा बाउल लिया है और इसमें मैं एक चम्मच, एक से डेढ़ चम्मच डालूंगी ये पाउडर।
तो अभी मैं फेस पे ही लगा के दिखाऊंगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही लिया। आपको जितना लगाना हो, मतलब आपको जहाँ लगाना हो, गर्दन में लगाना है, हाथ में लगाना है, तो आप थोड़ा ज़्यादा लीजिएगा। अब यहाँ पे कच्चा दूध डालूंगी मैं। अब यहाँ पे कच्चा दूध लेना है आपको और कच्चा दूध इसमें दो तीन चम्मच डाल के इसे एक अच्छा सा घोल तैयार करना है। जैसे फेस पैक होता है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। और ये फेस पैक तो ऑयली स्किन के लिए हो गया। तो आइए फ्रेंड, आप बताती हूँ मैं ड्राई स्किन वाले इस फेस पैक को अपने फेस पे कैसे लगाएंगे। कच्चा दूध लेना ही लेना है और आपको आधा चम्मच यहाँ पे हनी ऐड करना है। आप अंडे खाते हो तो आपको अंडे का सफ़ेद वाला हिस्सा लेना है। अगर फ्रेंड्स आप अंडे नहीं खाते हो तो आपको ये बादाम रोगन तेल लेना है और इसको आधा चम्मच से भी कम आपको इसमें ऐड करना है। और इसे ऐड करने के बाद इसे आप मिक्स कर लेना और 10 मिनट के लिए ये फेस पैक को छोड़ देना। उसके बाद अपने फेस पे आप अप्लाई करना। ये हो गया आपके ड्राई स्किन के लिए। तो बन गया ये ड्राई स्किन के लिए, ऑयली स्किन के लिए। फ्रेंड्स आपको पता होगा कि जो मसूर का दाल होता है इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है और हम जब मसूर की दाल का फेस पैक अपने फेस पे लगाते हैं तो उसका असर आपको तुरंत ही दिखता है और हम लोग की स्किन पे एक अलग सा ग्लो आता है। और बादाम के बारे में तो आप जानते ही हो कि बादाम हमारी रंगत को कैसे निखारता है, हमारे कलर को कैसे फेयर करता है। तो आइए चलिए दिखाते हैं अब। तो आइए फ्रेंड्स, फेस पे हम आपको अप्लाई करके दिखाते हैं। मैंने बालों को अपने पीछे पिनअप कर लिया है और आज मैंने कोई मेकअप नहीं किया है, आपने देखा होगा। और मैंने आई मेकअप भी नहीं किया, बस लिप्स पे मैंने लिप बाम हल्का सा लगाया है। तो फेस पे आप इसको अप्लाई करते हैं, फेस पे पूरा आप फेस पैक की तरह इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो यहाँ मैं फटाफट इसको अप्लाई कर रही हूँ। और ये देखिए मैंने पूरा फेस पे लगा लिया है और इसको लगाने के बाद 10 मिनट तक मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूँगी, 10 मिनट। फ्रेंड्स इसे आप अपनी गर्दन पे, अपने हाथों पे भी लगा सकते हैं। और देखिए मेरे हाथ पे थोड़ा सा लगा था तो मैंने अपने हाथों पे भी लगा रही हूँ। आपके हाथों पे भी एक तरह से स्क्रब हो जाएगा और सारी डेड स्किन निकल जाएगी। और ये यहाँ देखिए 10 मिनट हो चुका है, ये हल्का सूख गया। मैंने हाथों में थोड़ा सा पानी लिया है और उसके बाद थोड़ा सा मैं जो बचाई थी फेस पैक उसको लूँगी और पूरे फेस पे हल्का सा उसको गीला करूँगी और फिर हल्के हाथों से हम इसको स्क्रब करेंगे। जैसे स्क्रब करते हैं हल्के हाथों से करना है, बहुत तेज़ हाथों नहीं चलाने हैं फेस पे, नहीं तो आपके फेस पे दाने निकल आएंगे छोटे छोटे, रेड हो जाएगी स्किन आपकी। तो हल्के हाथ से यहाँ इसको हम ऐसे ही स्क्रब करके पूरा निकाल देंगे और आपकी जितनी डेड स्किन होगी सारी निकल जाएगी, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स सब निकल जाएगी। और इस फेस पैक से आपकी जो स्किन होती है एक तरह से टाइट हो जाएगी, जो ढीली हो जाती है वो टाइट हो जाएगी। फ्रेंड्स के मतलब आपके फेस पे एक अलग सा कसाव आएगा और इससे आपकी जो छाइयाँ होती है वो भी ख़त्म हो जाएगी और जो दाग धब्बे होंगे, कहीं डार्क लाइट स्किन हो गई कि वो भी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है जो डेड स्किन होगी वो तो निकलना ही निकलना है।
और ये देखिए, अब आप खुद ही देखना है कि एक अलग सा साइन आ जाएगा इस फेस को लगाने के बाद। देखिए अभी से थोड़ा थोड़ा फेस मेरा साइन कर रहा है। तो चलिए हम अब आप फेस को क्लीन करते हैं। तो फेस क्लीन करने के लिए आपको ठंडे पानी लेना है, तो मैं आपके सामने ही क्लीन करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, और फेस मेरा थोड़ा सा साइन करने लगा, आप खुद ही देखिए कितना साइन आ रहा है। पहले भी मैंने कोई मेकअप नहीं किया था और इस समय मैं फेस को क्लीन कर रही हूँ आपके सामने ही। और ये देखिए फेस जैसे लगा कितनी गंदगी निकल गई है फेस से। देखिए मैंने क्लीन कर लिया पूरी तरह से। अब एक टॉल लेंगे, फेस को सुखा लेंगे और आप खुद ही बताओ कि फ़र्क नज़र आया ना। ये देखिए फ़र्क नज़र आया और एक बार में कोई चीज़ असर नहीं करती, मैं हर वीडियो में बोलती हूँ आपको इसको टाइम देना होगा। और ये देखिए फेस ग्लो करने लगा, साइन करने लगा है, तो इससे आपकी जो स्किन प्रॉब्लम होगी वो ख़त्म हो जाएगी। और मेरा स्किन इस समय लग रहा है कि कितनी सारी गंदगी जो है निकल चुकी है। गंदगी का मतलब जो हम लोग की धूल मिट्टी और जो बिल्कुल क्लीन लग रहा है, शाइन कर रहा है मेरा फेस। ये देखिए, और मेरे गाल देखिए कितने शाइन कर रहे हैं, नोज भी मेरी शाइन कर रही है।
तो फ्रेंड्स लगभग आपकी स्किन की जितनी प्रॉब्लम है वो जाने वाली है इस फेस पैक को यूज करने से। तो पहले मैं आपको ये बता दूं, आखिर आप जो भी होम रेमेडी या कोई भी चीज़ अपने फेस पे लगाते हो तो उसके पहले फ्रेंड्स पहले आप ये किया करो, पहले अपनी गर्दन पे लगा के पंद्रह मिनट तक वेट किया करो। पंद्रह मिनट के बाद अगर आपको वो सूट कर रहा है तभी अपने फेस पे लगाया करो। कि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम लोग को स्किन को नहीं सूट करती, जैसे मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं सूट करती हैं। अब जैसे मुझे ये फेस पैक सूट कर रहा है, हो सकता है आपको ना सूट करता हो, तो ये भी हो सकता है। इसलिए आप जो भी होम रेमेडी या जो भी चीज़ अपने फेस पे लगाते हो तो पहले अपने गर्दन पे यूज करके ही देखा करो, उसके बाद ही अपने फेस पे लगाया करो। और अगर आप कोई फेस पैक लगाते लगाते आपको दो तीन महीने हो गए तो आप एकाएक मत छोड़ा करो उस फेस पैक को या उस उपटन को। आप धीरे धीरे, जैसे हफ्ते में आप तीन दिन लगाते हो तो दो दिन कर दो, एक दिन कर दो, तो धीरे धीरे करके आप कोई भी होम रेमेडी छोड़नी हो तो धीरे धीरे करके छोड़ दो। ये नहीं कि हमने एकाएक उसको बंद कर दिया, एकाएक कोई चीज़ नहीं बंद करना चाहिए, उसको धीरे धीरे करके छोड़ना है। ऐसे आप क्या करो तो आप यूज करो, देखो आप। तो लास्ट में फ्रेंड्स मैं जाते जाते फिर बोलती हूँ, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बेल को भी आप जरूर क्लिक कर दिया करिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड किया करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और मेरे वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो।